हाई गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल नीरू स्टाइल कॉर्णर गाईज आज मैं आप शेयर करूंगी सिंपल इजी संडे मेकप लुक अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं मेकप और हेर से रिलेटेड वी अच्छा वर्क करेगा और आप जो भी अपने फेस पे अपलाई करेंगे उसे लॉंग लास्टिंग बनाएगा मैं अपने टी जोन पे फोकस करते हुए पूरे फेस में अपलाई कर लूँंगी अब मैं यहां पर यूज़ करूंगी ओलिविया का पैन स्टिक यह मेरे फेस को ब्राइटन अप कर देगा और जितने भी डार्क सर्कल है उनको हाइड कर देगा आप इसकी जगह पे बीबी क्रीम, सीसी क्रीम या फाउंड इंसन यूज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं अब मैं इसको डैम प्यूटी ब्लेंडर की हैल्प से डैबिंग मोशन में ब्लैंड कर लूँंगी और यह बहुत अच्छा एक कब्रिज देदेगा मुझे यहां मैं यूज़ करूँगी लैक्मी 925 कॉम्पैक्ट और एक बॉपिम ब्रश की हैल्प से मैं अपने पूरे फेस में अपलाई कर लूँंगी यह मेरे फेस को मैटेफाई कर देगा और मेरा फेस का मेकप जल्दी स्वेट नहीं होगा मैं अपने आइवरोज को फील कर लूँंगी एक एंगल ब्रश की हैल्प से आपको ब्राउन काजल की हैल्प से भी अपने ब्रॉज को फील कर सकते हैं यहां पर मैं लेकमी का काजल लोंगी और अपने वाटर लाइन पर अपलाई कर लोंगे मैं लाइनर लगाऊंगी मैं एक थिक विंग लाइनर ड्रॉ करूंगे मुझे डेली बेसेश पर थिक विंग लाइनर अच्छा लगता है अगर आपको नहीं पसंद है थिक विंग लाइनर तो आप से सिंपल लाइनर भी लगा सकते हैं या फिर आप इसे स्कीब भी कर सकते हैं देन मैं पिंक कलर की लिपस्टिक लगा लोंगे आपकी जो भी फेबरेट लिपस्टिक है आप लगा सकते हैं और यह इस लुक पर बहुत अच्छा लग रहा है आप रेट लगाना चाते हैं तो आप वो भी लगा सकते हैं और अब मैं अपने डियाइवाई सेटिंग स्प्रे यूज करूंगे और उसको एक ब्लैंडर की हल्प से पूरे फेस में डैबिंग मोशन में ब्लैंड कर लूंगे तो गाइस यह है मेरा फाइनल लूप अगर आपको मेरा सिंपल इजी संडे मेक अप लूप पसंद आया होगा तो प्लीज डॉन्ट पॉर्गेट लाइक शेयर सब्सक्राइब